अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to LahoreDayKhabbay LDK। How are you my youtube family? Hope will be fine इंशाअल्लाह। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सुबह का नाश्ता, मतलब कि पूरे दिन का लंच होगा और जैसे कि सपर होता है शाम का, साथ ही टी टाइम जो होता है और उसके बाद रात का खाना, यानी कि पूरा दिन का रूटीन। तो सबसे पहले मैंने लिया है 50 ग्राम मस्टर्ड ऑयल में मैंने डाली है, क्या डाली है, अरे इतनी जल्दी जल्दी वीडियो आगे निकली जा रही है, मुझे पता नहीं चला। अच्छा हाँ, मैंने डाली थी इसके अंदर ज़ीरा डाला था 2 से 3 चम्मच। उसके बाद मैंने इसके अंदर डाला है टमाटर डाला है। टमाटर को मैंने डालकर अच्छी तरह से भूनना है, मतलब कि पानी अभी नहीं डालना। उसके बाद फिर हमने इसके अंदर मसाले जो होते हैं, नमक, हल्दी, लहसुन और ये इसके अलावा ड्राइड, ड्राइड में मसालों में जो होता है मिर्चें, हल्दी हो गई है और धनिया। इसकी क्वांटिटी मैं 2 से 3 चम्मच मिर्चें और 2 चम्मच धनिया और एक चम्मच, 1 से 1.5 चम्मच हमारी जाएगी हल्दी, नमक जाएगा हसबे जायका। थोड़ा सा आधा कप पानी डालने के बाद मैंने कर लेना है इसको लिक्विड शेप पे देते हुए, जिससे कि टमाटर की क्वांटिटी मैंने रखी है तकरीबन आधा किलो से भी ज़्यादा, 3 पाव या ज़्यादा। अगर आपके पास आलू हैं 1 किलो तो टमाटर आपके पास होने चाहिए आधा किलो, मतलब कि ये मज़ेदार सी चटपटी और खट्टी वाली डिश बनने जा रही है जो हम नाश्ते में खाते हैं। खट्टे वाले आलू होते हैं ना, जो हम पूरियों के साथ, नान के साथ अक्सर हमें बहुत ज़्यादा मज़े के लगते हैं, और पराठे के साथ भी खाते हैं, बहुत मज़ेदार लगते हैं। देखिए मैंने पानी को डालकर टमाटर को अच्छी तरीके से गलाया, उसको ढक दिया था कुकर का पे, वो वेट नहीं लगाएंगे, सिर्फ ढककर इसको हम गलाएंगे। थोड़ा सा ये मैशी मैशी फॉर्म में आ चुका है, देखें। हाँ जी, ये देखिए कितना ज़बरदस्त, और तेल भी आई थिंक इसने छोड़ दिया है। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, इसके अंदर डालेंगे आलू। अरे मैं दिखाना भूल गई, यस ये देखें, ये इतने साइज़ के आपने काट, आलू काटे, उसको भिगो कर रखिए पानी में और इसको कहते हैं क्यूब्स। <laughs> जी हाँ, क्यूब्स में हम काटेंगे तो इसको काट कर धोकर थोड़ी देर के लिए रखें पानी में। उसके बाद फिर हम पानी निकालने के बाद ऐड करेंगे। और एक चीज़ मैं भूल गई थी, कलौंजी जो उसके अंदर वो लाजमी डालनी है। इसके अलावा दड़ा मिर्चें डलती हैं इसके अंदर, और साबुत धनिया अपनी चॉइस है, डालें या ना डालें। इसके अंदर आप अनारदाने का भी इजाफ़ा कर सकते हैं, मगर मैंने जितनी चीज़ें रखी हैं ये इसकी प्रॉपर एक मेन्यू है, एक प्रॉपर इसका तरीका है। इसके अलावा आपका जो दिल करता है आप ऐड कर सकते हैं, मगर एक ये हलवाई वाली डिश है जो मैंने आपके साथ शेयर की है। ये हलवा पूरी और ये वाली सब्ज़ी, और इसके अलावा जो हम, लाहौरी तो ज़्यादातर नान चने वगैरह जो होते हैं, चने इसके साथ ज़रूर यूज़ करते हैं, मगर ये इंडिया में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इसके साथ दूसरी वाली कचौरी बनती हैं जो आटे की होती हैं और थोड़ी लाल लाल सी होती हैं कचौरियाँ, वो वाली कचौरियों के साथ ये डिश बहुत ज़्यादा।
रनिंग में है, बहुत ज़्यादा लोग पस, पसंद करते हैं इसको बहुत ज़्यादा। ये देखिए तो आलू गल चुके हैं। आ जाती है इसको प्रेजेंट करने की बारी ली है मैंने, बहुत प्यारी सी डिश ली है, इसके अंदर मैंने रखी बहुत ही प्यारी सी अपनी प्लेट रखी है। और जो हमने आज बनाई है बहुत ही मैजिकल सब्ज़ी, आलू की भाजी, आलू की कतली नहीं कहेंगे इसे, सिर्फ आलू की चटपटे आलू, खट्टे आलू जो पूरियों के साथ, कचौड़ियों के साथ चलते हैं, बहुत ही मज़ेदार। शादियों में भी इवन ये इतने पॉपुलर हैं कि लोग शादियों में भी इस मेन्यू को प्रेफर करते हैं। नॉन वेज जो खाना बनता है जिसमें आलू की सब्ज़ी, कद्दू की सब्ज़ी, पेठे की सब्ज़ी और इसके अलावा मे मेला सब्ज़ी, ये चीज़ें लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और ये तो रनिंग में मैंने कहा ना, बहुत ज़्यादा लोग इसको पसंद करते हैं, तो एंजॉय करते हैं। बहुत ही मज़ेदार लुक वाइज देखें कितना मैंने ऊपर से डाला है, इसके ऊपर हरा धनिया डाला है, ये गरम मसाला डाल रही हूँ। उसके अलावा मैंने ग्रीन और रेड मिर्चों का जो कॉम्बिनेशन है ना, इसकी खूबसूरती को और चार चांद लगा रहा है। और इतना खूबसूरत हमारा ये आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई कि क्या ही कहने। Welcome back. और मैंने जैसे कहा था आज तो पूरा दिन आपने एलडीके के साथ गुजारना है, पूरे दिन का रूटीन मैंने आपके साथ शेयर करना है। ये आ गया जी ब्रंच टाइम, मतलब कि नाश्ता हम कर चुके हैं और जो हल्की फुल्की सी भूख लगना शुरू हो चुकी है तो जी डिमांड आ गई है कुछ थोड़ा बहुत हल्का फुल्का सा बना लें। अब हल्का फुल्का क्या बना लें, नहीं समझ आ रही है। तो मैंने सोचा रखे हुए थे मेरे पास जवे होते हैं ना, एक तो होते हैं नूडल्स जो बाज़ार से मंगवा लेते हैं, एक होता है जो जवे भी मिलते हैं, उनको हम मैंने थोड़ा सा रोस्ट करके रखा हुआ था। सोचा ये हल्का फुल्का है, इसके हल्का फुल्का अगर मैं बनाऊंगी तो फिर तो मैक्रोनी आ जाएगी, इसमें चिकन वगैरह डलता है, तो ये इसको लाइट लाइट सा हम बना कर रखते हैं। सबसे पहले मैंने ली है जी बहुत ही प्यारी सी अपनी यॉक ली है, क्योंकि ये चाइनीज़ डिश है, इसको यॉक में बनाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसके बाद मैंने इसके अंदर डाला है छोटे से साइज़ का प्याज, उसको चॉप कर लें, उसके फिर उसके अंदर डाल लेते हैं। इसके अंदर अदरक लहसुन थोड़ा थोड़ा सा मिकदार में। इसके बाद एक टमाटर जाएगा, एक से दो टमाटर आप डालें, बिल्कुल बारीक कर लें जितना आप कर सकते हैं, मैश नहीं करना, चॉप करना है, बिल्कुल बारीक बारीक कुतर लें इसे, ठीक है। और ये करने के बाद इसको हमने बस इसको इसी ऑयल के अंदर इसको भूनना है, भूनते जाएं भूनते जाएं। इसके बाद फिर इसके अंदर जाएगा ड्राइड मसालों में red chilli powder, वन से वन एंड हाफ़ चम्मच और चम्मच छोटे साइज़ की, ठीक है। इसके बाद इसके अंदर जाएगा हल्दी, turmeric जाएगी इसके अंदर वन स्पून, ठीक है। इसके बाद इसके अंदर जाएगा नमक, नमक हस्ब जायका वन स्पून या वन एंड हाफ स्पून। मैंने लिए हैं जवे दो कटोरी भरकर, तो उसमें इतना मसाला सफिशिएंट है, बिल्कुल काफ़ी है, परफेक्ट है। बस इसको मैंने क्या करना है, इसको हमने भूनना है। भूनने के लिए इसको चलाते जाएंगे और इसको तब तक चलाएंगे जब तक इसका पानी थोड़ा सा सेपरेट ना हो जाए। तो फिर इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा सिरका। सिरका आप अपने हस्बे ज़रूर डालें, नहीं डालेंगे तो कोई भी बात नहीं है, ऐसे भी हम इसको कर सकते हैं। इसका सिर्फ मकसद होता है कि जो हम चीज़ बना रहे हैं, नूडल्स बना रहे हैं, जो भी हम जवे बना रहे हैं, तो उसको खिले खिले रहें। इसकी जगह पे हम लेमन जूस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए जी इसके अंदर हरी मिर्चें, यस, बारीक कटी हुई हरी मिर्चें मैंने इसके अंदर ऐड की हैं। फिर थोड़ा सा पानी इसके अंदर डाला है, थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म मैंने इसको करना है, जिससे कि अच्छी तरह से पहले मसाला घुल मिल जाए। फिर उसके बाद इसकी मिकदार मैंने बतानी है कि मैंने लिया है दो कप जवे लिए हैं, उसके अंदर डबल से हाफ पानी मैंने इसके अंदर डालना है, मतलब कि दो है तो आपने डेढ़ कप पानी डालना है। ये देखें, ये हैं जी जवे, मैं एक बार आपको करीब से दिखाती हूँ। ये देखें, ये ऐसे होते हैं और ये बिल्कुल लाइट वेट होते हैं, हल्की फुल्की भूख में हल्के फुल्के जवे। यस, ये ऐसे होते हैं तो आप बनाकर अपनी भूख को फ़ौरन से मिटा सकते हैं। और ये फटाफट से बनने वाला आइटम है, इसको डालकर हमने चलाना है दो तीन मरतबा। वो टेंशन मत लीजिएगा, ये घुलेंगे नहीं और इनको बॉईल भी नहीं करना पड़ता। मैक्रोनी या एल्बो की तरह, जैसे हम एल्बो मैक्रोनी को बॉईल करते हैं, इसको नहीं करते, सिर्फ इसको डायरेक्ट हम डाल देते हैं। उसको भिगो कर भी रखना नहीं पड़ता, जैसे हम चावल भिगो कर रखते हैं, सिर्फ इसको भून कर रखें और जितना पानी हम डालने के बाद इसको फिर डाल दें। और नमक हम चेक करने के लिए एक चम्मच की मदद से मैंने इसका नमक चेक किया है। नमक मुझे थोड़ा सा कम लगा है तो मैंने इसके अंदर पानी तो मिकदार के हिसाब से रखा था, नमक मैंने डाल दिया इसके अंदर, जिससे कि ये नॉर्मल हो जाए। और नमक को चेक लाजमी कर लेना चाहिए, ये ना हो कि बनने के बाद फिर अगर फीके रहे तो टेस्ट लेस हो जाता है सब कुछ हमारा खाना। और ये आ गई कंडीशन इसको दम लगाने की। ये सब हम इसको दम लगाएंगे तकरीबन तीन मिनट के लिए, क्योंकि ये बहुत जल्दी गल जाते हैं और ये बनकर एकदम रेडी हैं। और ये हल्की फुल्की भूख के लिए एकदम परफेक्ट डिश है, जिसको हम कहते हैं जवे। ये मैदे के भी बनते हैं और सूजी आटे के भी बनते हैं। ये मैदे के जवे हैं, इसको भूनते हैं और उसके बाद इसको बनाते हैं। ये आगे मैं सर्विंग की है इसको बहुत ही अच्छी सी प्लेट के अंदर, बहुत ही मज़ेदार, एकदम परफेक्ट, रेडी टू ईट। और उसके अंदर हम डालते हैं ऊपर से देसी घी डालते हैं। जिसको नहीं पसंद है वो ना ना डालें, क्योंकि बहुत से को एलर्जी होती है देसी घी से, तो उसकी जगह उसको बटर इस्तेमाल करें या फिर कुछ और जैसे कि दही रायता इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत मज़ेदार माशाअल्लाह।
तो welcome to LDK kitchen in evening time, supper time, जिसमें हम बनाते हैं टी और टी के साथ कुछ ना कुछ होना चाहिए। चाय के साथ पकौड़े हों, लच्छे वाले पकौड़े हों, पालक वाले पकौड़े हों या कुछ भी हो, मगर इसके साथ कुछ ना कुछ ऐसा हो जो अच्छा लगे। कुछ बंदे होते हैं घर में जो नहीं, या कुछ मेंबर्स ऐसे होते हैं घर में जो कहते हैं आप शाम के टाइम कुछ ऐसा फ्राइड आइटम बनाएं जैसे कि आ, हम चाय के साथ उसको एंजॉय कर सकें। ये हैं जी पापड़। पापड़ भी बनाते हैं, पकौड़े भी बनाते हैं। तो मेरे पापड़ मैंने रखे हुए होते हैं किचन में। इसका फ़ायदा ये होता है कि हमने थोड़े से फ्राई करने होते हैं, प्लेट आपकी फुल बन जाती है और बंदा देखकर उसको खुश हो जाता है। चाय के साथ पूरी प्लेट भरकर हमारे पास पापड़ों की आ जाती है। बनाना बहुत ही सिंपल है, बहुत आसान है। आपने तकरीबन से दो से से ढाई सौ ग्राम तक मस्टर्ड ऑयल रखें फ्राइंग पैन में। ओपन हो उसका फ्राइंग पैन, बिल्कुल छोटा सा रखने की ज़रूरत नहीं, या फिर कढ़ाई कढ़ाई इस्तेमाल करें। तो मैंने फ्राइंग पैन में ऑयल को पहले तेज़ गर्म किया, फिर उसको स्लो कर दिया। उसके बाद फिर पापड़ों को डाला और उसको हल्के हल्के हाथ से पहले आप हिलाते जाएं। ऑयल के अंदर हर पापड़ को डीप होना चाहिए। अगर कहीं से रह जाता है तो वो पापड़ आपका कच्चा भी रह जाएगा, वो फिर अच्छा नहीं रहेगा, उसको फिर फेंकना ही होगा। तो इसलिए इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें और आराम से इसको निकाल लें छलनी की मदद से। उसको ऑयल फ्री करते हुए हल्का सा चटकते हुए इसको निकाल लें साइड पे। और बस उसके ये बनाना बहुत आसान है। फटाफट से आपकी एक तरफ चाय बन रही है, दूसरी तरफ पापड़ बन रहे हैं और आपका टी टाइम आपका एंजॉय करने के लिए एकदम रेडी है। ये देखें इतने खूबसूरत मैंने डाले हैं और ज़रा कलरफुल हैं। अगर आप इसमें दो तीन तरह के इसमें डिज़ाइन भी आते हैं और ये सिर्फ मैंने लंबे वाले इसके अंदर फ्राई किए हैं, जिसमें येलो है, पिंक है, ग्रीन है, वाइट है और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। देखें, और इसका टेस्ट भी बहुत मज़े का होता है। जब हम इसको खाते हैं तो बहुत ही टेस्टी लग रहे होते हैं, ज़बरदस्त। ये देखें सब अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं और अगर इसको थोड़ा सा और तेज़ करना तो थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ दें और एकदम क्रिस्पी टच इसका आ जाता है। आ गया जी प्रेजेंटेशन का टाइम और मैंने इसको तैयार किया है बहुत ही खूबसूरत ट्रे के अंदर, बहुत प्यारी सी प्लेट के अंदर, बहुत प्यारे से कप के अंदर मैंने सर्व की है चाय। बहुत प्यारी कलर इसका आ रहा है और पापड़ों को सेटिंग करते हुए इसको मैंने भर लेना है पूरी प्लेट को, जिससे दिल खुश हो जाता है जब हम चाय के साथ पापड़ फुल प्लेट के साथ इस्तेमाल करते हैं। ये देखें, और उसके ऊपर से मैंने डालना है केचप। बहुत ज़्यादा नहीं डालना, बस हल्का हल्का सा टच कहीं से आ जाता है तो वो अच्छा लगता है। और उसके ऊपर फिर हम कोई जैसे होता है स्प्रिंकल करने के लिए, जैसे होती है चाट के ऊपर जो मसाला डालते हैं ना, वो वो भी हम इसके अंदर डाल सकते हैं। ठीक है, ये मैं करने लगी हूँ टेस्ट और बहुत ही मज़ेदार बने हैं माशाल्लाह।
बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। और इसको बनाने का तरीका कितना आसान है। कॉम्बो चेक कीजिए चाय के साथ पापड़, बहुत ज़बरदस्त, माशाल्लाह। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये इतना सिंपल है कि आपने ट्राई करना ज़रूर है और इसको पता भी नहीं चलेगा कि हमारी पूरी प्लेट कब गायब हो गई है और बनाना भी इतना आसान है। तो क्या ख़याल है, इससे ज़्यादा तेज़ी के साथ हम चाय के साथ क्या बना सकते हैं इसके अलावा, क्योंकि पकौड़ों में तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप इससे ज़्यादा फास्ट आइटम क्या बना सकते हैं चाय के साथ। ज़रूर बताएंगे ना, ज़रूर बताइएगा। और फिर उसके बाद हम नेक्स्ट मेन्यू की तरफ मुड़ते हैं, चलते हैं, इसकी तैयारियां करते हैं कि अगला आइटम क्या आने वाला है ज़बरदस्त। चलें। हाँ जी, तकरीबन दो से तीन घंटे बाद समझ आई कि क्या बनाना है। ऐसी चीज़ है, कुछ लोग नाराज़ हो जाते हैं, कुछ लोग बड़े शौक़ से खाते हैं। मुझे बड़ी पसंद है और मैं बड़े शौक़ से खाती हूँ। लिया है थोड़ा मैजिक है, अभी खुलता है आहिस्ता आहिस्ता। यह मस्टर्ड ऑयल के अंदर मैंने डाला है प्याज, प्याज को किया फ्राई। उसके बाद डाला इसके अंदर अदरक लहसुन। अदरक लहसुन को ये देखो डालने के बाद हल्का सा पानी डालकर इसको ढकना है, जिससे इसकी खुशबू अच्छी तरीके से इसके अंदर रच बस जाए। फिर डालेंगे इसके अंदर टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसको अच्छी तरह से गलाएंगे, पानी अभी इस्तेमाल नहीं करेंगे, ड्राइड मसाला जाएंगे, red chilli powder, turmeric powder और सॉल्ट, नमक और coriander पाउडर। ठीक है, इन सब की क्वांटिटी जैसे आप देख रहे हैं कि आपके सामने मेंशन आती होती जा रही है और ये अपनी इसके हिसाब से होती है कि मैं अपने कितना बनाना है। तो मैंने लिए हैं ये आधा किलो चने की दाल है और आधा किलो ही घिया है। घिया किस किस को पसंद है? सबको पसंद है। ये तो बेस्ट हो गया, ए वन हो गया कि हाँ किसी को घिया पसंद है चने की दाल के साथ। तो ये बना रही हूँ मैं इस तरीके से कि पहले मैं इसका तैयार कर रही हूँ मसाला। उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला था जो टमाटर वगैरह का मैंने बना कर रखा था, जिससे कि अच्छी तरह से इसका शोरबा थिक हो जाए और ये अच्छी तरीके से गाढ़ा सा फॉर्म इसका बन जाए। दूसरी तरफ मैंने छीलने हैं घिया। घिया की क्वांटिटी अगर आप बचाना चाहें तो बचा लें, उसके बाद में हम रायता भी बना सकते हैं। रायता बनाने का तरीका मैं आपको नेक्स्ट टाइम बताऊंगी इंशाल्लाह। तो जितना हमें चाहिए उतने घिया हम छील कर साइड पर रखेंगे और बाकी को हम रायता बनाएंगे बाद में। ठीक है, ये देखें एकदम कच्चा घिया है, बहुत ही आसानी के साथ इसका छिलका उतर रहा है। और कुछ बंदे फैमिली में ऐसे होते हैं जो कहते हैं लो जी क्या बन रहा है, घिया बन रहा है, मैं तो नहीं खाऊंगा, मैं तो नहीं खाऊंगी, या इस तरह से कुछ कहते हैं। ज़रूर खाना चाहिए, इससे आपकी सेहत बहुत अच्छी रहती है, खून बनता है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी घिया बहुत ज़्यादा पसंद था, ये तो ये इसलिए हमें भी खाना चाहिए।
ये तो मैंने छील दिए हैं, दो घिया मैंने छीले हैं और उनको मैं कट करती हूँ। देखो कितनी आसानी से कट हो जाते हैं, एकदम सॉफ्ट हैं, बिल्कुल ताज़ा फ्रेश। और उसको काटने के लिए आपको पहले दो बार पार्ट में इसको डिवाइड करें, फिर दूसरे पार्ट को पकड़ कर उसको हाफ डिवाइड करें। उस तरह से आप काटते जाएं, बहुत बारीक भी नहीं, बहुत मोटा भी नहीं, बस इस तरह काट लें। और ये क्यूब्स की शक्ल देते हुए हमने इसको इसके पीसेस कर ली हैं और उसी तरीके से आप दूसरे वाले घी के भी हम कर लेंगे। जी हाँ, और देखें इसके अंदर बीज बिल्कुल भी नहीं है। अगर बीज वाला घिया है तो आपने क्या करना है, उसको बीज इसके निकाल देने हैं, वरना वो फिर दाल के अंदर मिक्स हुए हुए अच्छे नहीं लगेंगे। तो बन रहा है दिया दिया घिया और चने की दाल, और ऊपर से इसके अंदर जब बीज आएंगे तो वो उसके टेस्ट को एकदम टेस्टलेस कर देंगे, ठीक है। ये बना करते हैं। करने के बाद इसको हम थोड़ा सा पानी डालकर इसको वॉश करेंगे, वॉश करके साइड पर रख लेंगे, ठीक है। चलो जी, ये भी हमारे कट के तैयार हो चुके हैं। इसको हम धोकर वॉश करके साइड पर रख लेते हैं। आ जाते हैं अपने मसाले की तरफ कि कितना ये भुन चुका है। माशाल्लाह काफ़ी हद तक इसकी पानी खुश्क हो चुका है और इसकी भुनने की क्वांटिटी भी बड़ी अच्छी हो रही है। बहुत अच्छा इसका आ, आ रहा है कॉम्बिनेशन। दाल मैंने ली है आधा किलो, उसको मैंने पहले से वो धोकर साफ़ कर कर धोकर भिगो कर रखा हुआ था पानी में, जिससे कि तकरीबन अब इसको एक घंटे के लिए लाजमी भिगोएं। इससे इसकी दाल जो फूल जाती है और फिर इसको जब वो हम पकाते हैं तो ये बहुत ही अच्छा इसका जायका आता है, खिली खिली बनती है और ये इसको गलने में भी इसको मदद मिलती है। मसाला भुनने के बाद, मसाला भुनने की पहचान ये होती है कि वो ऑयल सेपरेट हो जाता है, तो मसाला हमारा भुनकर एकदम रेडी है। दाल डाली इसके अंदर, मैंने इसके अंदर उसी बर्तन से इसको पानी डाला है जिसके जिससे ये आसानी के साथ गल जाए। गलाने के लिए हम इसको 10 से 20 मिनट तक रखेंगे कुकर के विज़ल होने तक। अगर विज़ल वाला है तो एक से दो विज़ल करें, नहीं तो टाइमर के हिसाब से आप 10 मिनट के लिए इसको करने के बाद इसको खोलते हैं। खोलने के बाद हम करते हैं दाल को चेक कि ये कहीं से कच्ची तो नहीं है, ये पानी कितना है इसके अंदर। और ये देखें, जी हाँ, अब हमें बिल्कुल भी डर नहीं लगता, हम आराम से ऑयल जो गर्म होता है सालन उसके वो भी पकड़ कर हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। ये देखें इसके अंदर मैं डाला है घिया जो मैंने अभी वॉश करके रखा हुआ था, साथ ही मैंने चार से पाँच हज़ार इसके अंदर डाल दी हरी मिर्चें और डालकर इसको अच्छी तरीके से करेंगे मिक्स। बहुत ज़बरदस्त, बहुत मज़ेदार हमारे आइटम बनने जा रहा है घिया चने की दाल। पानी हम अपने डालेंगे जिससे ये थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में रहे। अगर गाढ़ा करेंगे तो उसको हम खाने में आसानी नहीं होगी। साथ में हम इसके बनाएंगे चावल या रोटी, जिसको पसंद है रोटी बनाएं, मगर ज़्यादातर ये चावलों के साथ खाई जाती है। और बहुत ही मज़ेदार सी हमारा ये घिया चने की दाल बनकर हो गया है तैयार। ये देखें। अच्छा, इस कंडीशन में बहुत से जो होते हैं इसके ऊपर लगाते हैं तड़का।
अब तड़का हर चीज़ को भी तो नहीं लगाया जाता ना तो हमने स्टार्टिंग में इसका मसाला भुना था। अगर आप आपको ऑयल के ऑयली या तरी के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं तो तरी बनाकर रखें तो उसके ऊपर भी डाल सकते हैं। मगर तरी हम ज़्यादातर यूज़ नहीं करते क्योंकि इससे ज़्यादा फ़ायदे की जगह नुकसान होता है। कुछ आइटम होते हैं जिसमें हम तरी अच्छी लगती है, मगर इसमें नहीं, मैंने इसके ऊपर डाला है हरा धनिया। और ये देखें,
माशाल्लाह बहुत डिलीशियस, बहुत मज़ेदार बनी है। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी, पूरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट्स कीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और मुझे दीजिए इजाज़त। ओके फिर, अल्लाह हाफिज़।